आज के इस वीडियो में आपके साही करूंगी यह बुरुफुल सा टॉप जिसे मैंने अपने डुपटे के हल्प से बनाया है बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चानल का सब्सक्राइब निंक है तो प्लीज इसे कर दीजे और बाजु का बेल आइकन भ को सबसे पहले मिले सो फ्रेंड्स नाव लेट्स के स्टार्टिग तो जैसे कि आप देख सकते मैंने यहां पर टुपटा लिया है जिसका जो साइट का गोलिन पार्ट है गोलिन लेस उसे हम करकर के निकाल लेंगे उसके बाद हम इसे वन फोल करेंगे और अपने टॉप का म मैंजिमेंट ले लेजे सारा मैंजिमेंट ले लेने के बाद आप अपने नेक का मैं भी मैंजिमेंट ले लेजे हम यही जौजट का दुपटा है लेकिन हम इसमें कोई भी लाइनिंग नहीं इस्तेमाल करेंगे हम इसमें अपनी मैं इसमें अपनी जो पराना मेरा स्लीव है कॉटन का पीच कोलर का में वही इस्तेमाल करूंगी इसलिए में कोई भी लाइनिंग नहीं अटाच करूंगी फिर यहां पर में तीन इंच का नेकर का एक मेजरमेंट ले लोंगी और इसे सिंपली कट कर दूँगी इसे कट कर देने के बाद जो आपका टॉप का फ्रंट का हिस्सा होगा आप उसे हमे लेना होगा उसे फोल करते हुए हम V-Shape देंगे सेवन इंचेट्स का स्लांग प्राइन ड्रॉ कर देंगे हम दोनों एंज पर जैसे कि आप देख सकते हैं और एक स्लांग प्राइन देकर हम इसे सिंपली कट कर देना होगा यह दो आएक जैया आएक संवी चिंपली के आप देकर कुर्ट बाइ पांप प्रॉन परीतों हेले प्रीज आप आप सूल प्राइक ड्यूदर ऑन देख सकते हैं यहां पर यूदर में पने अपने शूल्डर को हम कर दिया है रेक्रण फराने परॉन घ्युम कि ऑन प्रश आन कुर्टिया लिया है जिसे हमें साइट का फिटिंग दिया था ताकि हमारी स्लीव की फिटिंग प्रॉपर आए उसके बाद हमें अपने आर्मोल्स और स्लीव की फिटिंग का मैजरमेंट लेते हुगे लाइन डॉ कर लेंगे और इससे भी हम सिंप्ली सिजर के मदद से कट कर देंगे सारी कटिंग हो जाने के बाद हम अपना टॉप लेंगे जिसे राइट साइट प्लीस करेंगे राइट साइट प्लीस करेंगे बाद यहां पर हम इस तरीके से हम लगा लेंगे हमें सिलाइम मिशिन के हिल्प से इसे लगा लेना होगा इस तरीके से जैसे के आप दे के ही फाब्रिक से कट करेंगे टुपटे के फाब्रिक को हम फोर फोल कर लेंगे और जो कॉर्णर रेजिस हैं पर देडर इंच का हम तीन पॉइंट ड्रॉ करेंगे और तीन पॉइंट ड्रॉ करने के बद हमें से कर्व लाइन में दे देंगे उसके बाद हमें जो हमारा जो फ अगर आपको और बड़ा राफिल चाहिए तो आप और बड़ा फाबरिक ले लेज़े देज इंच का इस तरीके से हम पॉइंट डॉप करके कर देंगे इस तरीके से और इसे भी हम सिंप्ली सिज़के मदद से कट कर देंगे इसके बाद सबसे पहले हमें से ओपन करेंगे और इससाइट ऐसाहिए उसे हम कटकरों कि आलग कर लेंगे सबसे हुहं पें करके बड़ां करमें बाद जो कर टें़ह सामे जो के भी लेख कर सिंद और इस तरह? तो आपने टॉप को इस तरीके से बल स्लीट के साथ जॉइन करना होगा तो आप देख सकते हैं यहां पर मैंने जॉइन कर लिया है अब हम इसे रॉंग से प्लीज कर लेंगे और इसका जो साइट फिटिंग है वो दे देंगे तो यहां पर मैंने रॉंग से प्लीज कर लिया और अपना साइट का फिटिंग हम दे देंगे बट नीचे का रॉइजिस हम नहीं करेंगे तो आप देख सकते हैं यहां पर मैंने साइट का फिटिंग दे दिया है मगर नीचे का रॉइजिस हम नहीं किया है नीचे का रोई जिस हमने इसे लिए हम नीग किया था क्योंकि हमें बैक पर एक कट देना है जिसे हम रॉंग सेट प्लेस करेंगे और उसके बाद हम बैक का यांबिर 18 है तो 9 इंच पर एक पॉइंच पर पॉइंच पर करेंगे और एक स्ट्रेट लाइन डो करेंगे जो कि 9 इ तरह था इंडे के बाद वानीच फाबरिक अंदर दाल के हम कर लिजे और नीचे का भी एज इस हम मदाया है याफ भी one नीचे के हैं आर बैक कर लिए हम कर लिए और निचे कीप कह पुए हमसे लिए आप ले लिग neither felt आपको मेरा आज काई डियावाइ वीडियो पसंद आया तो प्रीज लाइक श्री लाइक श्री की तरह फीसिंग करके इस तरीके से लगा लीजे फिर आप सिलाइ मेशिन के हल्पसे से स्टिच कर देगे पिर हम इसी ही डुपते के हल्पसी और डोडी को तयार करेंगे जो लू जरूर कीजएगा और बतायेगा आपको मेरा आज काई वीडियो क्या सर लगा तिल देन थैंक यू फो वाचिंग मैं चानल बाबाई